बड़े परदे पर फिर टैवल बनेंगे सल्मान खान फिल्म से जुड़ी इस बात का साजिद नड्याडवाला ने किया खुलासा साल 2014 में आई फिल्मी दुनिया के सुल्तान सल्मान खान की फिल्म किक उनके फैंस और कई दर्शकों को काफी पंसद आई है यहीं दर्शक और फैंस इस फिल्म के सीक्वल का काफी समय से इंतजार कर रहे हैं और अब इस खबर के अनुसार उनका यह इंतजार जल्द ही खत्म होने वाला है फिल्म के निर्माता निर्देशक साजिद नड्याडवाला ने ही इस खबर को हमसे साज़ा किया है साजिद नड्याडवाला ने पहले कहा कि इसके सीक्वल में इतना समय इसलिए लगा क्यूंकि वेह नहीं चाहते थे कि जल्दबाजी में फिल्म का सीक्वल खराब हो जाए फिल्म के दर्शकों को काफी पसंद आई थी साजिद नहीं दर्शकों की आकांग्शाओं पर एक बार फिर अरे उतरना चाहते थे इसलिए वह कि के सीक्वल पर काफी समय से काम कर रहे थे साजिद बताते हैं कि सीक्वल के फर्स्ट ड्राफ्ट की तैयारी वेह कर चुके है लेकिन फिल्म की पूरी स्क्रिप्ट अभी तैयार करनी बाकी है जैसे ही वह पूरी हो जाएगी फिल्म की शूटिंग के लिए जगहों का नेरिक्षन शुरू हो जाएगा उसी हिसाब से फिर फिल्म की शूटिंग भी अगले साल यानी 2020 तक शुरू हो जाएगी साजी ने फिल्म के कलाकारों पर आगे कहा कि सल्मान के अलावा फिल्म में अभी किसी को कास नहीं किया है फिल्म की स्क्रिट पूरी होने पर ही सल्मान के अलावा अन्य कलाकारों का चयन किया जाएगा गौर तलब है कि किक में सलमान खान डिवल भी बने थे जो कि देवी लाल सिंग से बना था